डियर स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करेंगे, डिस्कस करेंगे अबाउट Electromagnetic Induction, जिसमें हमें induced EMF means Electromotive Force and Induced Current के बारे में स्टडी करना है। यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट आ रहा है Electromagnetic Induction का, एक्चुअल में कॉन्सेप्ट हमारे पास जो आया था यह 1831 मीन्स क्या था, 1831 ईस्वी में क्या क्या था, Michael Faraday, Michael Faraday ने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था। एक्चुअल में जो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया था उसका मेन मोटो ये था कि जैसा कि हम जानते हैं, इसके पहले हम लोगों ने स्टडी कर लिया है 1820 में। 1820 में क्या किया था, ओरेस्टेड ने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था, एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था और उस एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम लोगों ने इसे ऑलरेडी स्टडी कर लिया है। ओरेस्टेड एक्सपेरिमेंट को हम लोगों ने ऑलरेडी स्टडी कर लिया है। उस एक्सपेरिमेंट उसने क्या दिखाया था कि किसी करंट कैरिंग conductor में अगर कोई करंट फ्लो कराई जाती है तो इस करंट कैरिंग conductor के अराउंड एक magnetic field प्रोड्यूस होती है। ओरेस्टेड एक्सपेरिमेंट जो 1820 में परफॉर्म किया गया था, एक्चुअल में वो क्या था, वही तो बता रहा था कि किसी करंट कैरिंग conductor में क्या अगर हम कोई करंट फ्लो कराते हैं तो इस करंट कैरिंग conductor के नियर अबाउट, कि इस करंट कैरिंग conductor के अराउंड एक क्या होगी, magnetic field प्रोड्यूस होती है। क्या होती है, magnetic field प्रोड्यूस होती है। तो इसी कॉन्सेप्ट को उसने क्या देखा, ये देखा कि किसी करंट कैरिंग conductor के या किसी करंट कैरिंग conductor में अगर हम करंट फ्लो कराते हैं तो magnetic field मिल सकता है। तो उसने क्या किया, एक कॉइल लिया, यानी हमारे पास सर्किट की बात करें, ठीक है ना, कॉइल के यहाँ सर्किट की बात करें तो कहा अगर सर्किट में हमारे पास कुछ ऐसा किया जाए कि हमें करंट मिल जाए, यानी यहाँ पर जस्ट इसका रिवर्स प्रोसेस चाहता है। जो Michael Faraday ने 1831 में एक्सपेरिमेंट किया था, एक्चुअल में इसी का ओरेस्टेड एक्सपेरिमेंट का जस्ट रिवर्स, रिवर्स प्रोसेस था। क्या था एक्चुअल में, यहाँ पर वो करना ये चाहता था कि ये हमारे पास कॉइल है, यानी हमारे पास सर्किट बात कर लेते हैं, कोई हमारे पास ये हम कंसिडर कर लें, हमारे पास ये यहाँ पर एक गैल्वेनोमीटर कनेक्ट है, ठीक ना, यहाँ पर हमारे पास एक सर्किट है। तो Michael Faraday ने क्या कहा कि अगर हमारे पास एक कॉइल है, कॉइल है, ठीक ना, या कोई सर्किट है, इसके अराउंड हम क्या करें, magnetic field में चेंजिंग करें, मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंजिंग हो। ध्यान रखना है, यहाँ पर magnetic field में या मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंजिंग की बात कर रहे हैं हम लोग, मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने स्टडी कर लिया है। तो क्या देखा कि अगर हम इस कॉइल के नियर अबाउट magnetic field में चेंजिंग करते हैं या मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंजिंग करते हैं तो इस कॉइल के गैल्वेनोमीटर में एक डिफ्लेक्शन मिलता है। क्या मिलता है, एक डिफ्लेक्शन मिलता है। तो सिंपली जो डिफ्लेक्शन मिलता है गैल्वेनोमीटर में, ये डिफ्लेक्शन तभी मिल सकता है जब सर्किट में करंट फ्लो हो। जब सर्किट में करंट फ्लो हो, अगर सर्किट में करंट नहीं फ्लो होगी तो यहाँ पर हमें किसी प्रकार का डिफ्लेक्शन नहीं मिलेगा, यहाँ पर किसी प्रकार का डिफ्लेक्शन नहीं मिलेगा। उसके अकॉर्डिंग उसने क्या कहा, whenever the number of magnetic lines of force और magnetic flux passing through a circuit changes, ठीक ना। यानी क्या है हमारे पास यहाँ कह रहा है, हम कंसिडर करें यहाँ पर मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स या magnetic field जो क्या करें, पास करें, क्या करें, पास करें। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जब हमारे पास पासेस होते चेंजिंग करते हैं तो क्या होता है, इस प्रकार in EMF is produced in the circuit, if the circuit is closed a current flows through it, the EMF and the current so produced are called induced EMF and induced current. यानी इस प्रकार से जो सर्किट में हमको EMF मिलता है, that EMF is called the induced EMF। वो क्या कहलाता है, वो induced EMF कहलाता है। एंड इस प्रकार के यानी हम क्या करते हैं, जब मैग्नेटिक फ्लक्स में या लाइंस ऑफ मैग्नेटिक फोर्स में चेंजिंग करते हैं तो जो हमें Induced Current मिलती है, simply that current are called the induced current. यानी हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि Michael Faraday ने क्या किया था, ओरेस्टेड एक्सपेरिमेंट का रिवर्स चेक किया था, रिवर्स चेक किया था। यानी हमने क्या देखा था, यहाँ पर किसी करंट कैरिंग conductor में करंट फ्लो कराएंगे तो magnetic field मिलेगा, जबकि इस एक्सपेरिमेंट में क्या किया गया, यहाँ पर किसी सर्किट के अराउंड magnetic field में चेंजिंग किया गया या मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंजिंग किया गया, तो इस सर्किट के थ्रू हमने देखा यहाँ पर गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन मिला, गैल्वेनोमीटर में एक डिफ्लेक्शन मिला। गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन का मीनिंग क्या है, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन मिलने का मीनिंग यह है इस सर्किट में करंट है, ठीक। तो इस प्रकार इस प्र-, एक्सपेरिमेंटल सेटअप से जो हमको EMF मिला, that EMF is called induced EMF and the current is called induced current. यानी इस प्रकार जो हमारा नया डिफिनेशन बन रहा है वो डिफिनेशन क्या हो जाएगा, Electromagnetic Induction का जरा डिफिनेशन देखें वो क्या कर रहा है, the phenomenon of production of induced EMF and hence induced current due to a change of magnetic flux linked with a closed circuit is called electromagnetic induction. या लिंक्ड हमारे पास क्या है, ये हमारे पास गल-, क्या था, एक कॉइल जो था इसे लिंक्ड कर दिया, ठीक ना। तो क्या था, मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक, यानी इसी के थ्रू हमारे पास ध्यान रखना है, जैसा हम लोगों ने अभी इसके पहले भी देखा था कि मैग्नेटिक फ्लक्स के लिए हमारे पास कॉन्सेप्ट जो था, magnetic field लाइंस क्या होने चाहिए, इस पर्टिकुलर सरफेस एरिया के थ्रू ही पास होने चाहिए। ये रेक्टेंगुलर नेसेसरी नहीं है, ये हमारे पास क्या हो सकता है, ये स्फेरिकल भी हो सकता है, हो सकता है स्फेरिकल भी, यहाँ भी हमारे पास सरफेस एरिया ए ही मिलेगा, ठीक ना, वेक्टर एरिया वेक्टर मिलेगा, ठीक। तो यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को उसने प्रूफ किया था, कौन, Michael Faraday ने। Michael Faraday ने इस कॉन्सेप्ट को प्रूफ किया था। यही हमारे पास कॉन्सेप्ट है सिंपली Electromagnetic Induction का।
अब इस कॉन्सेप्ट को जरा देखें, क्या कर रहा है, change of magnetic flux linked with a closed circuit, यानी क्या है, यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंजिंग की बात हो रही है। तो एक्चुअली यहाँ पर हमारे पास जो कॉन्सेप्ट है मेनली हम फोर टाइप से क्या कर सकते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंजिंग कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, फोर टाइप से मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंजिंग कर सकते हैं। फर्स्ट जरा देखें क्या कह रहा है, यहाँ पर जरा देखें, कह रहा by moving a magnet relative to the circuit, ठीक ना। अभी मैं इसको एक्सपेरिमेंटली बताएंगे कि एक्सपेरिमेंटली ये कैसे प्रूफ है, ठीक ना। Second, by changing current in the neighbouring circuit, ये जो हमारा सेकंड प्रिंसिपल दिख रहा है, by changing current in a neighbouring circuit, this is the principle of transformer. तो ट्रांसफार्मर के बारे में आगे हम लोग स्टडी करने वाले हैं। Next, by changing current in the same circuit, इसके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। And by rotating a coil in a magnetic field, यानी इसके बारे में, यानी अभी मैं इसे एक्सपेरिमेंटली आगे इसको हम स्टडी करेंगे, डिस्कस करने वाले हैं, ठीक ना। तो हमारे पास मेनली फोर मेथड मिलता है, फोर मेथड्स हैं जो कि हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंजिंग कर सकते हैं। कहा गया ना चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स, तो चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स जो बात हो रही है तो हम मेनली इन्हीं फोर मेथड के थ्रू इसे इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। अब क्या करें, अब इस जो हमारे पास पहला जो हमारे पास दिख रहा है, फर्स्ट दिख रहा है ना, by moving a magnet relative to the circuit, ठीक ना। तो इस कॉन्सेप्ट को हम समझने के लिए क्या करते हैं, एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप देखते हैं। तो देखा जाए तो पहला कॉन्सेप्ट देखते हैं क्या कह रहा है। जरा हम इस फिगर को देखें, यहाँ पर जो फिगर दिखाया गया है, पहले हम फर्स्ट कॉइल की बात करेंगे, ठीक ना। तो फर्स्ट Michael Faraday ने क्या किया, यहाँ पर जैसे दिखाया गया है, इनिशियली यहाँ पर जो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन दिखाया गया है, इसमें किसी प्रकार का डिफ्लेक्शन नहीं था। उसने कॉइल लिया, ठीक ना, और इसको गैल्वेनोमीटर कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर एक बार मैग्नेट लिया गया। तो फर्स्ट क्या किया गया है कि बार मैग्नेट के नॉर्थ पोल को क्या किया गया, बार मैग्नेट के नॉर्थ पोल को टुवर्ड्स कॉइल, टुवर्ड्स कॉइल क्या किया है, क्विकली मूव कराया गया। When the magnet is quickly moved towards the coil with its north pole facing the coil, the galvanometer deflect while the magnet is moving. यानी क्या है, जब इस कॉइल के की तरफ क्या है, टुवर्ड्स कॉइल, इस मैग्नेट के नॉर्थ पोल को बहुत ही फास्ट वेरी क्विकली मूव कराया गया, तो ये देखा गया इस गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन मिला। क्या मिला, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन मिला। यहाँ पर डिफ्लेक्शन जो हमें मिला उस प्रकार देखा गया, तो जैसा कि हम इसके पहले भी स्टडी कर चुके हैं, अगर हमारे पास ये वायर है, कॉइल के फॉर्म में है या सोलेनाइड है, तो यहाँ पर हमारे इस एंड पर, इस एंड पर अगर हमारे पास जो direction of flow of current अगर वो एंटी क्लॉकवाइज मिल रही है तो क्या होगा, यहाँ पर नॉर्थ पोल मिलेगा। तो हमने क्या देखा, यहाँ पर नॉर्थ पोल था और यहाँ पर डायरेक्शन ऑफ फ्लो जो दिख रही है, direction of flow of current जो दिख रही है वो भी कैसे दिख रही है, एंटी क्लॉकवाइज दिख रही है। मीन सर्किट में करंट कैसे फ्लो हो रही है, हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज फ्लो रही है, मीन्स यह एंड हमारे पास नॉर्थ पोल हो जाएगा, ये साउथ पोल हो जाएगा, यानी हमें क्या मिला, यहाँ पर इस कॉइल में डिफ्लेक्शन मिला। लेकिन अगेन हमने क्या किया, अगेन क्या किया, अब सेम मैग्नेट को हमने इस फिगर में दे रहे देखें, इसे वेरी फास्ट इसे दूर ले जाएगा, यानी क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर सेकंड फिगर हमने क्या किया, इस मैग्नेट को, इस मैग्नेट को वेरी फास्ट है वेरी क्विकली जब दूर ले गए तो हमने देखा अगेन इस कॉइल में डिफ्लेक्शन मिला, जो हमारे पास यहाँ पर गैल्वेनोमीटर है, अगेन डिफ्लेक्शन मिला बट इन अपोजिट डायरेक्शन। और हमने यहाँ पर देखा इस एंड पर जो डायरेक्शन ऑफ करंट मिला वो क्या मिला, वो क्लॉकवाइज मिला। और क्लॉकवाइज के मीनिंग क्या है, क्लॉकवाइज के मीनिंग ये है कि इस एंड पर हमारे पास साउथ पोल जनरेट हुआ, ठीक, यहाँ पर नॉर्थ है, यहाँ पर साउथ है, ठीक ना। तो हमने देखा यहाँ पर हमें अगेन करंट तो मिला बट फर्स्ट कंपैरिजन में, फर्स्ट केस के कंपैरिजन में क्या मिला, यहाँ पर डिफ्लेक्शन अपोजिट मिला। यहाँ पर डिफ्लेक्शन इस साइड दिखाया गया, यहाँ पर डिफ्लेक्शन इस साइड दिखाया। क्यों? क्योंकि इसमें हमारे पास डायरेक्शन ऑफ करंट क्या है, वो हमारे पास डायरेक्शन ऑफ जो करंट दिख रही है वो क्या दिख रही है, एंटी क्लॉकवाइज दिख रही है, जबकि इसमें क्लॉकवाइज दिख रही है, ठीक ना, यहाँ पर क्लॉकवाइज दिख रही है। तो इस एक्सपेरिमेंट सेटअप से क्या देखा गया, हमने अभी कहा था इसमें फर्स्ट पॉइंट लिए थे, क्या फर्स्ट पॉइंट था हमारे पास, तो फर्स्ट पॉइंट कहा गया था by moving a magnet relative to the circuit. हमने क्या किया, इस मैग्नेट को इस सर्किट के थ्रू रिलेटिव टू मूव कराया था। अब एक्चुअली हमारे पास जो Electromagnetic Induction फिनोमेना है ये रिलेटिव मोशन पर ही बेस्ड होता है। क्या होता है, रिलेटिव मोशन पर बेस्ड होता है। मीन्स कॉइल और मैग्नेट या सर्किट और मैग्नेट के बीच में क्या होने चाहिए, रिलेटिव मोशंस होने ही चाहिए। अगर रिलेटिव मोशन नहीं होगा तो हमारे पास यहाँ पर Electromagnetic Induction का फिनोमेना नहीं होगा। सिमिलरली हम इस फिगर को जरा देखें, इस फिगर देखें, हमने फर्स्ट क्या किया, फर्स्ट केस में नॉर्थ पोल को टुवर्ड्स कॉइल मूव कराया था, ठीक ना, एंड फिर हमने यहाँ पर इसे रिवर्स किया था। अगेन क्या किए, कॉइल के थ्रू हमने अब साउथ पोल को मूव कराया, साउथ पोल को मूव कराए तो हमने देखा इस एंड पर जो हमें करंट मिला, इस एंड पे जो करंट का डायरेक्शन मिला वो क्या मिला, वहाँ पर हमको क्लॉकवाइज मिला। क्लॉकवाइज मीन्स ये है यहाँ पर साउथ पोल जनरेट हुआ, यहाँ पर दिखाया भी गया सिंबल में साउथ पोल, ठीक ना, यहाँ पर साउथ पोल जनरेट हुआ और यहाँ पर डिफ्लेक्शन जो था फर्स्ट केस के अपोजिट मिला, यानी फर्स्ट में हमारे पास इधर मिला था, इसमें इधर मिला, इसमें क्या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मिला था करंट का, इसमें क्लॉकवाइज मिला। एंड अगेन फिर क्या कि इस बार मैग्नेट को हमने सडनली या क्विकली वेरी फास्ट अगेन रिवर्स गए, वापस गए, तो हमें क्या देखा, अब यहाँ पर क्या हुआ, इस एंड पर हमें जो डायरेक्शन ऑफ करंट मिला वो क्या मिला, एंटी क्लॉकवाइज मिला। और एंटी क्लॉकवाइज का मीनिंग क्या है, एंटी क्लॉकवाइज के मीनिंग है इस एंड पर नॉर्थ पोल प्रोड्यूस हुआ है। क्या हुआ है, नॉर्थ पोल मिला है, तो नॉर्थ दिखाया गया है, यानी यहाँ पर क्या मिला, इस फिगर कंपैरिजन में यहाँ पर डिफ्लेक्शन अपोजिट डायरेक्शन मिला, क्या मिला, डिफ्लेक्शन अपोजिट, और डायरेक्शन ऑफ करंट भी क्या है, अपोजिट है। जैसे यहाँ पर दिखाया गया क्लॉकवाइज है तो इसमें एंटी क्लॉकवाइज है, यहाँ साउथ है तो यहाँ नॉर्थ है, यहाँ डिफ्लेक्शन इस साइड है तो यहाँ पर डिफ्लेक्शन इस साइड है। ठीक, इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म तो किया गया और ये कंक्लूजन पाया गया, लेकिन कुछ कंक्लूजन और भी मिला, जैसा कि हमने ओरेस्टेड एक्सपेरिमेंट में भी देखे थे। ओरेस्टेड एक्सपेरिमेंट हमने क्या देखा था, जब करंट कैरिंग conductor को कॉइल के, यानी हमारे पास जो करंट कैरिंग conductor के नियर अबाउट कंपास को लाते हैं तो डिफ्लेक्शन इंक्रीज कर जाता था, या सर्किट में मैग्नीट्यूड यानी जो अमाउंट ऑफ करंट फ्लो किया जा रहा था, क्वांटिटी जो करंट की थी अगर इंक्रीज कर देने पर वहाँ पर कंपास में डिफ्लेक्शन अधिक होता था, मोर होता था। सिमिलरली अगर यहाँ पर हम क्या करें, यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है इस जो हमारे पास बार मैग्नेट है इसे बहुत फास्ट मूव कराया जाए, क्या कहें, It is further observed that faster the motion of the magnet, larger are the deflection. यानी क्या है, बहुत फास्ट अगर मूव कराते हैं तो डिफ्लेक्शन उतना ही ज़्यादा मिलेगा, वही सेम यहाँ मिलेगा, सेम यहाँ मिलेगा, सेम यहाँ मिलेगा। यानी इससे कंक्लूजन क्या निकला कि मैग्नेटिक फ्लक्स में जितना ही रैपिडली चेंजिंग आएगा उतना ही ज़्यादा हमको यहाँ पर emf इंड्यूस्ड होगा, उतना ही हाई अमाउंट में करंट इंड्यूस्ड होगा, करंट हमारा जो प्रोड्यूस होगा उतना ही हाई अमाउंट में होगा, ठीक ना। एंड नेक्स्ट क्या कह रहा है, if the magnet is kept stationary and the coil is move toward the और अवे फ्रॉम the magnet, यानी सेकंड केस में अगर कहा जा रहा है कि हम तो यहाँ कॉइल को रेस्ट पर रख दिए हैं और मैग्नेट को मूव करा रहे हैं, लेकिन क्या ऐसा ज़रूरी है? नो। अगर हम मैग्नेट को क्या कर दें, मैग्नेट को अगर हम फिक्स कर दें और कॉइल को मूव कराएं, क्या करें, कॉइल को मूव कराएं, तो हमें सेम पैटर्न मिलेगा, सेम फिनोमेना मिलेगा। यानी इस केस में भी हमको डिफ्लेक्शन वैसे ही मिलेगा। यानी अगर हम मैग्नेट को फिक्स कर देते हैं और कॉइल को मूव कराते हैं तो सेम डिफ्लेक्शन हमको वैसे ही मिलेगा जैसा अभी हमने देखा था। This shows that current in the coil is produced due to relative motion between the coil and the magnet. It does not matter whether the coil is moving or the magnet. यानी कॉइल मूव कर रहा है या मैग्नेट मूव कर रहा है, इससे कोई मतलब नहीं है। बट यहाँ पर एक ही कंडीशन होना चाहिए, वो क्या है, कॉइल और मैग्नेट, कॉइल एंड मैग्नेट या आप सर्किट एंड मैग्नेट भी कह सकते हैं, ठीक ना। कॉइल एंड मैग्नेट में रिलेटिव मोशंस होना चाहिए। अगर रिलेटिव मोशंस नहीं होगा तो यहाँ पर यह केस नहीं मिलेगा, ठीक ना, यानी Electromagnetic Induction का फिनोमेना नहीं मिलेगा। एंड सेकंड एक्सपेरिमेंट जरा देखा जाए, जो Michael Faraday ने सेकंड एक्सपेरिमेंट किया था उसको भी देखा जाए। जैसे हमने कहा था अभी, इसमें जो फोर मेथड्स हमारे पास हैं उसमें हमारे पास सेकंड क्या था, by changing current in a neighbouring circuit. तो क्या है, यहाँ पर हमने दो सर्किट लिया, यहाँ पर हमारे पास इसे प्राइमरी कंसिडर कर लिया, ये सेकेंडरी कंसिडर कर लिया, ठीक ना।
हमारे पास प्राइमरी सर्किट में जो कॉइल है इसे पी से और सेकेंडरी सर्किट में जो कॉइल है उसे एस से डिनोट कर दिया गया, ठीक। इसको हमने एक बैटरी से और की से कनेक्ट कर दिया, जबकि सेकंड हमारे पास जो कॉइल है, सेकेंडरी जो सर्किट है, इसको हमने गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट कर दिया, ठीक ना। अब क्या किया गया, इसको जैसे ही की को क्या किया, क्लोज किया गया, जैसे की को क्लोज किया हमने, हमने क्या देखा, की को क्लोज करते ही सर्किट में करंट फ्लो होगा, और जैसे करंट फ्लो हुआ हमें मोमेंटली यानी वेरी स्मॉल करंट का एक वेरी पर्टिकुलर टाइम के लिए, वेरी स्मॉल टाइम के लिए इस सर्किट में, सेकेंडरी सर्किट में एक Induced Current हुआ, यानी एक हमें करंट मिला जो Induced Current है, बट डायरेक्शन क्या था उसका अपोजिट मिलेगा। यानी दिखाया गया है इस कॉइल में हमारे पास डायरेक्शन ये है, जबकि इसमें डायरेक्शन ये है। मीन्स अगर हम किसी नेबरिंग कॉइल में, किसी नेबरिंग कॉइल में क्या करते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंजिंग करते हैं या करंट की वैल्यू को चेंज करते हैं। जैसे हमने कहा ना, इसे जैसे की को ऑन करेंगे, जैसे स्विच को ऑन करेंगे तो क्या होगा, इनिशियली ऑन करने से पहले सर्किट में जीरो एम्पियर करंट थी और जैसे ऑन किए कुछ पर्टिकुलर एम्पियर यहाँ पर फ्लो होगा, तो क्या होगा, मैं उसमें करंट की वैल्यू चेंज होगी, और जब करंट वैल्यू चेंज होगी तो हमारे पास मैग्नेटिक फ्लक्स में जो चेंजिंग आएगी तो हमारे पास क्या मिलेगा, यहाँ पर नेबरिंग सर्किट में क्या होगा, एक न्यू हमारे पास Induced Current मिलेगा, Induced Current मिलेगा, ठीक ना। और सेम पैटर्न में क्या किया हमने, फिर अगेन क्या स्विच को ओपन किया, जैसे इस फिगर में दिखाया गया है। तो इस जब केस में जब ओपन करेंगे तो क्या होगा, ओपन करते ही यहाँ अगेन हमें इस सर्किट में, सेकेंडरी सर्किट में एक डिफ्लेक्शन मिलेगा, बट इस केस में डिफ्लेक्शन जो मिलेगा ये दिख रहा है क्या, ये हमारे पास डायरेक्शन ऑफ करंट था, लेकिन जैसे ऑफ किया गया तो हमारे पास इस सर्किट में डिफ्लेक्शन तो हमें अपोजिट मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो डायरेक्शन ऑफ करंट मिलेगा वो सेम मिलेगा। जैसा यहाँ फिगर में दिखाया गया है, हमारे पास इनिशियली डायरेक्शन क्या थी, यह थी, और यहाँ भी वही दिखाया गया है, यहाँ भी वही दिखाया गया है। तो इसकी मीनिंग क्या है, मीनिंग ये है हमारे पास फराडे का सेकंड लॉ जो लेंज लॉ के नाम से जाना जाता है, सर्किट में जो करंट वैल्यू में चेंजिंग होती है उसे अपोज कर रहा है, यानी जिस काज के कारण प्रोड्यूस हुआ है उसे ही अपोज करता है। तो वही तो दिख रहा है पहले में, पहले में क्या दिख रहा है, डायरेक्शन इधर फ्लो हो रही है तो इसको अपोज कर रहा है, और इसमें क्या है, यानी यहाँ पर करंट की वैल्यू को जो इंक्रीज करी, हमने कहा जीरो टू पर्टिकुलर वैल्यू तक पहुंचा, यानी इंक्रीज कर रही है, तो यह अब इधर फ्लो होने से यानी इनको अपोज कर रहा था, यानी इनको इंक्रीज होने से रोक रहा था। जबकि सेकंड में क्या हुआ, हमने स्विच को जब ओपन किया तो क्या हुआ, एक पर्टिकुलर करंट की वैल्यू से एम्पियर से क्या हुआ, वह डिक्रीज करके जीरो की तरफ जा रहा था, तो क्या हुआ, यहाँ पर सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो हुआ, मीन्स क्या करे, इसके डिक्रीज होने को अपोज करना शुरू किया। यहाँ पर जो दिखाया गया इसकी मीनिंग क्या है, ये इधर फ्लो हो रही है, इसको अपोज कर रहा है कि सर्किट में जो करंट हमारे पास डिक्रीज हो रही है वो डिक्रीज न होने पाए, यानी उसको अपोज कर रहा है, ठीक ना। तो ये हमारे पास क्या मिल गया, ये मिल गया सिंपली क्या, यही हमारे पास कॉन्सेप्ट जो है, यही कॉन्सेप्ट क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि हमारे पास यहाँ पर किसी सर्किट में changing current in the neighbouring circuit, यानी किसी नेबरिंग सर्किट में करंट की वैल्यू को चेंज करके भी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर Induced emf पा सकते हैं।
Thus, we can say that the phenomenon of electromagnetic induction is of great practical importance in daily life. It forms the basis of the present day generators and transformers. Modern civilization owes a great deal to the discovery of electromagnetic induction.